नमस्कार, मैं निमिष भंसाली और आप देख रहे हैं talented India news. भाई, अब अगर बिगड़े बोल बोलना किसी की आदत ही हो जाए तो आप कर भी क्या सकते हैं, और ऐसी ही आदत की शिकार है pragya thakur. जी हां, अपने बेतुके और विवादित बयानों के कारण हमेशा से ही सुर्खियों में रहने वाली भारतीय जनता पार्टी की भोपाल से सांसद sadhvi pragya एक बार फिर विवादों में घिर गई है। उनके बेतुके बयान के कारण जो है फिर से उनकी पार्टी पर सवाल उठाए जा रहे हैं और अब की बार जो उन्होंने बयान दिया है उससे तो लगता है कि भाजपा के आला नेता भी काफी नाराज होने वाले हैं, क्योंकि अब की बार उनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं की मौत का कारण विपक्ष का जादू टोना है। मतलब स्वर्गीय सुषमा जी, अरुण जेटली जी, बाबूलाल गौर जी, मनोहर पारिकर जी, इन सब की मृत्यु के पीछे भी विपक्ष है और विपक्ष किसी maarak shakti का उपयोग कर रहा है। और यह बात साध्वी जी को किसी संत ने पहले ही बता दी थी। sadhvi pragya ने यह बयान उस वक्त दिया जिस वक्त वे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल गौर के लिए भोपाल में आयोजित की गई एक श्रद्धांजलि सभा में शामिल हुई थी। आप भी देखिए ये वीडियो।
उस समय एक महाराज जी आए, उन्होंने मुझसे कहा कि आप अपनी साधना को कम मत करना, साधना का समय बढ़ाते रहना, साधना कम मत करना, क्योंकि बहुत बुरा समय है और जो विपक्ष है वो एक ऐसा कार्य कर रहा है, ऐसा maarak shakti का प्रयोग कर रहा है जो भारतीय जनता पार्टी पर कर रहा है, और वो भारतीय जनता पार्टी को नुकसान पहुंचाने के लिए है। निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी के कर्मठ, योग्य और ऐसे लोग जो भारतीय जनता पार्टी को संभालते हैं उन पर असर करेगा, उनको हानि पहुंचा सकता है। आप टारगेट हैं, इसलिए ध्यान रखिएगा, और ये होने वाला है। उन महाराज जी की बात को मैंने उतनी भीड़ में चलते चलते जो सुना और भूल गए, परंतु आज जब मैं ये देखती हूं कि हमारे वास्तव में शीर्ष नेतृत्व, कभी सुषमा जी, बाबूलाल जी, फिर जेटली जी, और ऐसे क्रमशः जो हमारे नेता पीड़ा सहते सहते और जाते हैं। मन में एक बार आया कि कहीं ये सच तो नहीं, ये आज भी प्रश्नवाचक है, परंतु सच ये है कि हमारे बीच से हमारा नेतृत्व निरंतर जा रहा है, असमय जा रहा है।
दरअसल Bhopal में भारतीय जनता पार्टी ऑफिस में बाबूलाल गौर और पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली जी को श्रद्धांजलि देने के लिए एक श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया। इस सभा में भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े नेता मौजूद थे। भरी सभा में pragya thakur ने क्या कहा? ये कहा कि मैं जब चुनाव लड़ रही थी तब एक महाराज जी आए, ये बहुत बुरा समय चल रहा है, उन्होंने मुझे ऐसा कहा। विपक्ष एक maarak shakti का प्रयोग आपकी पार्टी और उसके नेताओं के लिए कर रहा है। मैं ये बात भूल गई थी क्योंकि मैं उस वक्त व्यस्त थी। अब जब मैं ये देखती हूं कि हमारी पार्टी के नेता यूं एक के बाद एक जा रहे हैं तो मुझे उन महाराज जी की बात याद आ रही है। भले ही आप विश्वास करें या न करें, पर यही सत्य है और यही हो रहा है। pragya thakur ने इस बयान में हाल ही में दिवंगत सारे नेताओं के नाम भी लिए, जैसे मनोहर पर्रिकर, sushma swaraj, बाबूलाल गौर और अब अरुण जेटली जी के निधन को उन्होंने महाराज की बात से जोड़ दिया और इस बात पर जोर दिया कि विपक्ष जो है भारतीय जनता पार्टी पर काला जादू कर रहा है। वैसे आपको हम ये बता दें कि मालेगांव ब्लास्ट मामले में दोषी sadhvi pragya जो है वो इसके पहले भी कई बार भड़काऊ बयान दे चुकी है। sadhvi pragya ने मुंबई में एसटीएफ के चीफ रहे हेमंत करकरे की मौत के बारे में भी यही कहा था कि उनकी मौत श्राप की वजह से हुई थी और वो श्राप उन्होंने ही दिया था। इस बयान के बाद भी काफी हंगामा हुआ था। लेकिन सोचने वाली बात यह है दोस्तों कि क्या एक संवैधानिक पद पर रहते हुए इस प्रकार की बातें शोभनीय है? ये तो आपको स्वयं सोचना होगा। खबर से अगर आप ताल्लुक रखते हो, आपको लगता है कि खबर काम की है और लोगों को भी इसे देखना चाहिए, तो शेयर जरूर कीजिएगा, हमको खुशी होगी। नमस्कार।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।